डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं, उत्तर प्रदेश में फ्री टैबलेट या फिर स्मार्टफोन वितरण की जो योजना है वो इस समय प्रचलित है और शीघ्र ही जो अध्ययनरत समस्त छात्र छात्राएँ हैं उनको फ्री टैबलेट या स्मार्टफोन प्रदान कर दिया जाएगा। तो इसमें जो सबसे बड़ी अभी तक समस्या थी नव प्रवेशित छात्र छात्राओं के लिए, क्योंकि उनका इनरोलमेंट अभी तक जनरेट नहीं हुआ था, जिसकी वजह से यू राइज पोर्टल पर उनकी प्रोफाइल अपडेट नहीं हो पा रही थी और प्रोफाइल अपडेट ना हो पाने के कारण वो कहीं ना कहीं ये जो योजना है फ्री टैबलेट या स्मार्टफोन की, उस योजना में सम्मिलित नहीं हो पा रहे थे। लेकिन अब आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ ये है कि यू राइज ने नव प्रवेशित छात्र छात्राओं के लिए जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है वो यू राइज पोर्टल के माध्यम से प्रारंभ कर दी है। तो आज मैं आपको वही पूरा प्रोसेस बताने जा रहा हूँ कि छात्र छात्राओं को किस तरह से अपना रजिस्ट्रेशन यू राइज पोर्टल पर करना है और किस तरह से आपको अपनी प्रोफाइल को अपडेट कर लेना है। तो स्टेप बाय स्टेप प्रक्रिया हम देखेंगे, मैं आपको सारा बताऊंगा, आप उसको देखते जाइए, नोट करते जाइए। जहां कंफ्यूजन वाले पॉइंट जहां जहां पर हैं, जो छात्र छात्राओं के अंदर जो मन में डाउट आ रहे हैं उनको मैं भी क्लियर करूंगा। तो आप एक एक स्टेप को ध्यानपूर्वक देखिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको यू राइज पोर्टल पर जाना है। तो यू राइज पोर्टल का जो आपका एड्रेस है urise dot U P dot G O V dot in है। आप गूगल पर सर्च में यदि यू राइज भी लिख देंगे तो भी आपका ये तुरंत U rise portal U rise dot U P dot G O V dot in खुल जाएगा। तो जैसे ही ये इस पोर्टल को आप खोलेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले एक पॉपअप आपके आपके सामने एक स्क्रीन आ जाएगी इस तरह से, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जिसमें ये देखिए लिखा है click here for new student registration, यानी न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन यानी जो फर्स्ट ईयर में जो बच्चे इस बार एडमिशन लिए हैं या फिर लेटरल एंट्री के माध्यम से सेकेंड ईयर में सीधे प्रवेश लिए हैं, वो सभी छात्र छात्राएं इसमें क्लिक करेंगे न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में। तो ये आपका देखिए पोर्टल है urise dot U P dot G O V dot in, इस पर आपको जाना है और ये पॉपअप जैसे ही आपका आप खोलोगे इस वेबसाइट को, तुरंत आपके सामने इस तरीके की विंडो आएगी जिसमें यहाँ पे लिखा होगा click here for new student registration. इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने ये स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का एक ये खुल जाएगी विंडो। तो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में आपको यहाँ पर जब आप सेलेक्ट ऑर्गेनाइजेशन में जब आप यहाँ क्लिक करेंगे तो इसमें आईटीआई लिख कर आएगा या दूसरे स्किल डेवलपमेंट मिशन का आएगा और तीसरा एक आएगा polytechnic diploma सेक्टर। तो आपको क्या करना है, आप पॉलिटेक्निक स्टूडेंट हैं तो polytechnic diploma सेक्टर आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ enter enrolment number oblique roll number, तो इनरोलमेंट नंबर आपका नहीं है, रोल नंबर जो आपका जी कप का है जिसके माध्यम से आपने प्रवेश लिया है, एडमिशन लिया है, उस रोल नंबर को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। और अपनी जो डेट ऑफ बर्थ आपने जी कप में भरी थी, परीक्षा दिया था, सारा रिजल्ट आया था, उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर आपको भर देना है। उसके बाद ये जो रजिस्ट्रेशन का बटन है यहाँ पर ये जो बना हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो रजिस्ट्रेशन पर हमने क्लिक किया तो उसके बाद आपकी ये सारी डिटेल जो कि पहले से भरी हुई है, प्री फिल्ड है। मैं आपको बता दूं, आपका आप यूराइज के पास आपका डेटा पहले से जा चुका है, सारा रिकॉर्ड है। आपको बिना अपना नाम बताए जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे सारे डिटेल आपके सामने ऐसे खुल के आ जाएंगे। स्टूडेंट का नाम लिखा होगा, उनकी माता का मदर्स नेम लिखा होगा, माता का नाम, पिता का नाम, फादर्स नेम, कोर्स लिखा होगा, किस ब्रांच में एडमिशन लिया है, जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग प्रोडक्शन दिख रहा है, इसी तरह से सिविल में, इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, जो भी आपकी ब्रांच है वो यहाँ दिखेगी। उसके बाद इंस्टीट्यूट का नाम लिखा होगा, जैसे ये बरगढ़ का मैं एक स्टूडेंट का खोल रखा हूँ तो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बरगढ़ चित्रकूट इसमें लिखा हुआ है। उसके बाद ये जो खाली आपको स्थान दिख रहे हैं उस पर आपको सारा चीज़ें फिल करना है। तो यूज़र नेम में आपको अपना यूज़र नेम खुद से बना लेना है जो आपको ठीक लगे। जैसे किसी का नाम करण है तो Karan at the rate zero zero one या करण ट्वेंटी ट्वेंटी वन, इस तरह से आप जो भी आपको अच्छा लगे आप अपने हिसाब से बना लीजिए। यहाँ पर ईमेल आईडी, ईमेल आईडी आपका ऐसे दीजिए जो एक्टिव हो, आपका स्वयं का हो और हमेशा आगे जो आपका काम आए, बीच बीच में आपको उसको चेंज ना करना पड़े। यदि आपके पास ईमेल आईडी नहीं है तो उसको तत्काल अपना ईमेल आईडी बना लीजिए। वैसे जो भी स्टूडेंट्स मोबाइल यूज करते हैं उनके मोबाइल में गूगल की जो सर्विसेज हैं वो जीमेल का जो ईमेल है वो तो जीमेल रहता ही रहता है, तो वो आप उसी के माध्यम से आप सारी एक्टिविटीज़ कर लीजिए, तो आपके पास हमेशा आगे चल के लिए ये ईमेल सुरक्षित रहेगा। अपना आधार नंबर आपको भरना है। आधार नंबर यूनिक होता है, अपने आधार कार्ड से देखकर बिल्कुल उसको सही सही भरिए, इसमें कोई भी गलती आप मत करिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आधार नंबर, इसमें कोई भी गलती नहीं होना चाहिए। भरने के बाद भी एक बार चेक कर लीजिए, भरने के पहले भी एक बार एक एक डिजिट आप उसको चेक कर लीजिए। उसके बाद अप्लाई स्कॉलरशिप में पूछता है, तो यदि आपने स्कॉलरशिप का फॉर्म भरा है तो यस करेंगे, नहीं भरा है तो आप नो करेंगे। ज़्यादातर बच्चे स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते हैं, तो जैसे ही आप यस करेंगे तो उसमें स्कॉलरशिप टाइप में इस तरीके से एक विंडो आएगी खुल करके। अब आपको इसमें बच्चों के मन में ये डाउट हो रहा है कि हमको इसमें कौन सी सेलेक्ट करना है, तो ज़्यादातर बच्चे जो यूपी गवर्नमेंट वाले यूपी पोर्टल से, स्कॉलरशिप पोर्टल से जो अप्लाई करते हैं वो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है, तो आपको ये वाला स्कीम चयनित कर लेना है। यदि आपने इसमें ना करके एआईसीटी वाली किसी स्कॉलरशिप में, जैसे सक्षम या प्रगति स्कीम है या कोई अन्य स्कीम है उसमें आपने किया है तो आप एआईसीटी वाले में इसमें क्लिक कर देंगे। यदि आपने फ्रीडम फाइटर वाले में किया है तो इस पर कर देंगे, यदि कोई अदर्स है तो इस पर करेंगे। तो यूपी गवर्नमेंट वाले जो भी बच्चे अप्लाई किए हैं वो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट वाले में क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा यदि जो आपके ऊपर अप्लीकेबल है वो आप कर लीजिए।
अब तो इसमें अप्लाई स्कॉलरशिप में यदि किसी ने नहीं भरा है तो नो, यदि भरा है तो यस। तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स भरे रहते हैं, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यस कर देना है। उसके बाद स्कॉलरशिप टाइप में जो मैंने अभी आपको बताया ये सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट वाला है, तो आप उसको क्लिक कर दीजिए, टिक कर दीजिए। उसके बाद स्कॉलरशिप रजिस्ट्रेशन नंबर, तो आपने स्कॉलरशिप का फॉर्म अभी कुछ दिन पहले भरा है तो आप उसमें आपके पास ए, प्रिंट कॉपी उसकी रखी होगी जो साइबर कैफ़े वाले ने दी होगी, उसमें बड़ा बड़ा आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो स्कॉलरशिप का लिखा हुआ है, उससे देख करके सही सही रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें भर दीजिए। अब बात आती है हॉस्टल इन्फॉर्मेशन की, तो इसमें जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर तो इसमें दो ऑप्शन आएंगे, एक डे स्कॉलर एक हॉस्टलर। तो हॉस्टलर वो होते हैं जो हॉस्टल में रहते हैं, जिनको हॉस्टल आवंटित है। तो यदि स्टूडेंट कुछ बॉयज़ हॉस्टल में रहते हैं, उनको हॉस्टल आवंटित है तो वो हॉस्टलर सेलेक्ट करेंगे। यदि आप कैंपस के बाहर यानी कि जो आपका इंस्टीट्यूट है उससे बाहर रहते हैं अपने स्वयं के मकान में या किराए पर लेकर के, तो आप डे स्कॉलर आप इसको चयनित करेंगे। उसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण बात जो स्टूडेंट्स इस समय परेशान है वो इसमें ट्रांजैक्शन डेट और मोड ऑफ पेमेंट और ट्रांजैक्शन नंबर और पे अमाउंट, ये फेस, ये आपका सारा चीज़ें इसमें पूछ रहा है। तो आपको सारी की सारी चीज़ें जो भी हैं ये फीस के संबंध में जो आपसे पूछ रहा है वो फीस की आपको सारी डिटेल अपनी भर देना है। तो इसमें ट्रांजैक्शन डेट में आपको क्या भरना है, ये आप डेट भर दीजिए ट्रांजैक्शन डेट में। मोड ऑफ पेमेंट आपने ऑनलाइन किया है या ऑफलाइन, आप इसको भर दीजिए। ट्रांजैक्शन आईडी आप भर दीजिए यहाँ पर जो भी आपके लिए एप्लीकेबल है। पे अमाउंट आपको भरना है जो भी आपका पे अमाउंट है जो आपने इसमें भरा है। तो यदि फीस का आपका अमाउंट ग्यारह हज़ार दस रुपये है तो आपको ग्यारह हज़ार दस भर देना है। और यदि आपका ए, कोई और जैसे गवर्नमेंट एडिट के स्टूडेंट्स हैं या प्राइवेट के स्टूडेंट्स हैं तो वो आप वहाँ पर देख लीजिए कि आपके लिए कौन सा ए, कितनी फ़ीस है जो आपकी नॉन रिफंडेबल है, तो आप उसको इसमें भर दीजिए। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर सबसे ज़्यादा जो कन्फ्यूजन है वो इसी वाले पार्ट पर है। तो यहाँ हॉस्टल इन्फॉर्मेशन में तो मैंने आपसे बताया यदि आप बाहर रहते हैं तो डे स्कॉलर भर दीजिए, हॉस्टल में रहते हैं तो हॉस्टल भर दीजिए। ये जो transaction date, mode of payment और ये ट्रांजैक्शन आईडी और पे अमाउंट है, ये आपने फीस जो ऑनलाइन जमा की थी इसमें पॉलिटेक्निक में प्रवेश के लिए, उसका डिटेल आपको भरना है इसमें, ना कि हॉस्टल से रिलेटेड। तो क्योंकि मैंने एक स्टूडेंट का किया है उसमें मैंने सारा डिटेल फिल किया है और सभी तरीके से बिल्कुल स्मूथ रजिस्ट्रेशन हुआ है। तो ट्रांजैक्शन डेट आपको भर दीजिए जिस डेट में ट्रांजैक्शन हुआ था। मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन था तो उसको ऑनलाइन सेलेक्ट करेंगे और इसमें ट्रांजैक्शन आईडी आपका उसी में लिखा है, मैं अभी स्लिप दिखाता हूँ। और पे अमाउंट आपका जो था, जितने भी स्टूडेंट थे उन्होंने दस हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये जमा किया है।
ऑनलाइन माध्यम से। उसके बाद कुछ और फीस उनसे वहाँ संस्था में जमा कराई गई थी। तो कुल स्कॉलरशिप पोर्टल पर जैसे आपने ग्यारह हज़ार दस रुपये जमा किया है, भरा था, उसको फिल किया था, उसी तरह से आप यहाँ पर भी ग्यारह हज़ार दस फिल कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी। अब इसमें समस्या ये आ रही, कई स्टूडेंट्स ने दो पार्ट में जमा किया है, तीन हज़ार जमा किया है, फिर और जो रिमेनिंग है सात हज़ार कुछ फिर जमा किया है, इस तरह से कुल सात हज़ार। तो आपका जो ज़्यादा वाला अमाउंट है वो ट्रांजैक्शन आईडी, वो ट्रांजैक्शन डेट, वो आप ए, सारा भर दीजिए। यहाँ पे अमाउंट में अगर आप, चूंकि आप मान के चलिए कि ग्यारह हज़ार दस ही आपने जमा किया है, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत की या समस्या की बात नहीं है। तो ये आप देख लीजिए, इसको मैं स्लिप आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए मैंने स्लिप आपके सामने निकाल के रखी है। इस तरह से आपके पास भी ये स्लिप होगी जो आपने फीस जमा किया था। तो इसमें ये ढाई सौ वाली रसीद से हमको मतलब नहीं है, ये वाली रसीद आप देखिए। तो इसमें फ़ी पेमेंट फॉर एडमिशन के लिए जो आपने जमा किया था, ट्रांजैक्शन नंबर ये लिखा है। तो ट्रांजैक्शन नंबर जहाँ मांग रहा था वो कॉपी करके बिल्कुल सेम टू सेम ये आप ट्रांजैक्शन नंबर भरेंगे। ट्रांजैक्शन अमाउंट देखिए ये लिखा है दस हज़ार तीन सौ उन्यासी, तो ये नौ दशमलव चार चार जो रुपये है ये एक्स्ट्रा चार्ज लगा है। एक्चुअल में फीस कितनी है दस हज़ार तीन सौ सत्तर, और बाकी जो फीस थी वो आपने संस्था में जमा की थी। तो इस तरह से कुल ग्यारह हज़ार दस रुपये आपने जमा किया है। तो ये ये वाला सारा डिटेल आपको भरना है। इसके अलावा इसमें देखिए ट्रांजैक्शन आईडी ये देखिए लिखा हुआ है तीसरे नंबर पर, ये वाले इधर, तो उन्नीस नौ दो हज़ार इक्कीस, तो ये आपका ट्रांजैक्शन डेट है। तो आपको इस रसीद में ट्रांजैक्शन नंबर मिल गया, ट्रांजैक्शन अमाउंट मिल गया दस हज़ार तीन सौ सत्तर है, लेकिन आप ग्यारह हज़ार दस भरिए, क्योंकि स्कॉलरशिप पोर्टल में जो गवर्नमेंट के स्टूडेंट्स हैं, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक के, उनसे ग्यारह हज़ार दस ही नॉन रिफंडेबल फीस भरने के लिए कहा गया था और सभी ने वही फीस फिल की है। अगर कोई एस सी एस टी का स्टूडेंट हो, भले ही उसने तीन हज़ार जमा किया हो, लेकिन उसको पूरी फीस अपनी लिखना चाहिए कि ग्यारह हज़ार दस रुपये उसने भी दिया है, क्योंकि आगे चल के उसको वो फीस भी संस्था में कभी ना कभी जमा करनी पड़ेगी। तो आपको कितनी लिखना है, ग्यारह हज़ार दस यहाँ पर लिख दीजिए। ट्रांजैक्शन नंबर ये सामने आपके लिखा है, इसको कॉपी कर लीजिए। ट्रांजैक्शन डेट आपकी ये लिखी है उन्नीस नौ दो हज़ार इक्कीस, आप इसको भर दीजिए। आपकी डेट अलग हो सकती है, कोई किसी चरण में आया, कोई किसी चरण में, तो जो भी आपकी स्लिप में रखी है उसको बाहर निकाल के रख लीजिए और उसको कॉपी करके आप लिख दीजिए। तो देखिए इसमें ट्रांजैक्शन डेट हमने भर दिया उन्नीस नौ दो हज़ार इक्कीस, mode of payment online, transaction ID देखिए जो लिखा था कॉपी किया, पे अमाउंट कितना ग्यारह हज़ार दस। अब इसमें दिक्कत आएगी जो गवर्नमेंट एडिट के या प्राइवेट के स्टूडेंट्स हैं, यदि उनकी पे अमाउंट जो है उनका अलग है तो वो अपनी संस्था से बात करके पूछ करके उसको भर लें। ये मैं अभी गवर्नमेंट के जो पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बता रहा हूँ, बाकी चीज़ें उनके लिए सेम रहेंगी। पे अमाउंट आप भर सकते हैं जो भी आपको आपने फीस को पेमेंट किया है। तो ये उसके बाद एंटर स्टूडेंट मोबाइल नंबर, तो स्टूडेंट का जो भी मोबाइल नंबर है मोबाइल नंबर यूनिक होना चाहिए। कोशिश करिए कि आपके पास जो मोबाइल नंबर रहता है वही आप मोबाइल नंबर दें जो आगे भी आपके काम आए और आपका आगे एक्टिव बना रहे। तो उसमें आप मोबाइल नंबर इसमें आप भर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ देखिए अपने आप आ जाएगा एंटर ओटीपी, तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर भरना है। उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो उसके बाद यहाँ पर एंटर ओटीपी करके वेरीफाई ओटीपी करके आप जब करेंगे तो सबमिट कर देंगे। जब यहाँ पर देखिए नीचे ये सबमिट का बटन दिया है, ये सबमिट दिया है, इस पर सबमिट जब आप कर देंगे तो फिर इस तरह से आपका कांग्रेचुलेशन लिख करके आ जाएगा, success congratulation you have successfully registered in URISE, your URISE ID is U R से स्टार्ट होगी, योर पासवर्ड इज ये। ये मैंने छिपा दिया है क्योंकि आपको ज़रूरत नहीं है, दूसरे का है किसी का भी स्टूडेंट का तो वो अपना पर्सनल होता है, गोपनीय होता है, आपको भी अपना गोपनीय छुपा करके इसको रखना है, किसी को आपको बताना नहीं है। और कोशिश ये करनी है कि आपको ये किसी साइबर कैफ़े वाले भैया से उसका ईमेल आईडी मोबाइल नंबर डलवा के नहीं करना है, आपको स्वयं के मोबाइल नंबर से, स्वयं के ईमेल आईडी से, स्वयं का आधार डालते हुए इसको रजिस्टर कराना है। यदि आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपके जो साथी हैं, क्लासमेट्स हैं, जो आपके जानने वाले हैं, कोई यदि पहचान का है तो जैसे मैं प्रक्रिया बताया हूँ बिल्कुल उसी तरह से उसको फॉलो करते हुए कर लेना है। तो ये पूरी प्रक्रिया थी। उसके बाद आपको बात आएगी लॉगिन की। लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको मिल गया तो स्टूडेंट लॉगिन यूराइज पर आपका ये इस तरह से बना होता है। स्टूडेंट लॉगिन में आपका रहा है एंटर यूराइज आईडी, तो देखिए यूराइज आईडी आपकी ये थी, यहाँ पर यू आर से जो स्टार्ट थी वो पासवर्ड यहाँ लिखा था, तो यहाँ पर ये यूराइज आईडी डाल दीजिए, पासवर्ड डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ लॉगिन पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। इस तरह से लॉगिन पर जब आप क्लिक कर देंगे तो इस तरह से आपकी प्रोफाइल अंदर खुल जाएगी। तो इसमें अंदर सबसे पहले इस तरीके का एक फॉर्म आएगा जिसमें आपका सारा डिटेल लिखा होगा। यहाँ एनरोलमेंट नंबर जनरेट हो गया होगा, यू आर से स्टार्ट, जो यूराइज आईडी उसी को वो एनरोलमेंट नंबर कह रहा है, स्टूडेंट नेम लिखा होगा, फादर्स नेम लिखा होगा, मदर्स नेम लिखा होगा, ईमेल आईडी जो आपने भरी थी वो होगी, मोबाइल होगा, आधार, इनको फिर चेक कर लीजिए। यदि इसमें कुछ गड़बड़ है तो इसको चेंज कर लीजिए। मोबाइल, ईमेल और आधार में कोई भी विसंगति या डिस्क्रिपेंसी नहीं होना चाहिए, ये सब यूनिक होना चाहिए। अपनी डेट ऑफ बर्थ देख लीजिए कि डेट ऑफ बर्थ आपकी क्या है, इसको चेक कर लीजिए। जेंडर देख लीजिए, मेल फीमेल क्या है, ऐसा तो नहीं कि लड़का का लड़की हो गया, लड़की का लड़का हो गया हो, ये चीज़ बहुत ध्यान दे लीजिए। उसके बाद आप उसको नीचे अपडेट का ऑप्शन आएगा, उसको आप अपडेट कर दीजिए। तो एक बार कई बार चीज़ें मैं ये जो खोला हुआ हूँ अभी सामने, ये बताने के लिए कि कई बार स्क्रीन पर जब आप मोबाइल से भरते हैं फॉर्म तो पूरा इस व्यू सही से नहीं आता है। तो उसके लिए आप क्या करिए, यहाँ तीन डॉट बने होते हैं ऊपर, यहाँ देखिए तीन डॉट बने हैं, इस पर जब आप क्लिक करेंगे इन तीन डॉट्स में तो यहाँ पर इस तरीके की एक स्क्रीन आएगी जहाँ पर लिखा है डेस्कटॉप साइट। तो ये डेस्कटॉप साइट जहाँ लिखा है इसको ये बॉक्स बना होगा उसके सामने, उसको क्लिक कर देना है, चेक कर देना है बॉक्स को। देखिए मैंने चेक कर दिया तो उसके बाद व्यू फिर बिल्कुल क्लियर आ जाता है इस तरह से। अब ये आपकी प्रोफाइल है जो खुल गई है। देखिए इस तरह से प्रोफाइल आती है खुलने के बाद। यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है, यहाँ पे सारा डिटेल लिखा होगा। माई प्रोफाइल में क्लिक करेंगे तो ये सारा खुल जाएगा। यहाँ देखिए ब्रांच लिखा है, यहाँ स्टूडेंट का नाम लिखा होगा, यहाँ आपका यूराइज आईडी, ईमेल और जो मोबाइल नंबर है वो सारा चीज़ लिखा होगा। उसके बाद देखिए ये पूरा इन्फॉर्मेशन आपका स्टूडेंट का यहाँ पर आ रहा होगा। तो यहाँ पे देखिए जो भी आपका आ रहा है, देखिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन में क्लिक करेंगे तो सामने जैसा भी आप देख पा रहे हैं ये सारा चीज़ आएगी। Father's name, mother's name, gender, male female होगा, जेंडर में category general, OBC, SC, ST, religion में अभी खाली आ रहा होगा तो आपको चेंज करना पड़ेगा, मोबाइल नंबर, ईमेल, आधार। यदि इसमें कोई भी चीज़ आपकी नहीं आ रही, भरी नहीं है, तो आपको क्या करना है, ये जो एडिट बटन है ये इस पर क्लिक कर देना है तो पूरा सारा एडिट का खुल जाएगा। सारा चीज़ एक एक डेटा आप भर लीजिए, गलत मत करिए, कोई चीज़ छोड़िए नहीं, सब चीज़ें बिल्कुल सही सही भरिए, अपडेट करिए। उसके बाद देखिए जब ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन वाला हो जाए तो उसके बाद आपको क्या करना है, ये दूसरा देखिए ये आपका एड्रेस इन्फॉर्मेशन, इस पर क्लिक कर देंगे तो एड्रेस का सारा खुल जाएगा। उसमें ग्राम पंचायत पूछेगा, एड्रेस पूछेगा, तो एड्रेस में अपने पिताजी के नाम के साथ लिखिए। जैसे कोई लड़का है तो लिखिए सन ऑफ फलाने, अपने पिताजी का नाम, उसमें ग्राम पंचायत का नाम, कस्बे का नाम, या आपके जो तो तहसील का नाम, फिर ज़िले का नाम, सारा चीज़ लिख करके, या गली नंबर, मकान संख्या, सब उसमें भरा जाता है। ग्राम पंचायत का नाम पता होना चाहिए, नहीं पता हो तो अपने आधार कार्ड में देख लीजिए, सारा चीज़ लिखा रहता है, ज़िले का नाम, पिन कोड सब लिखा रहता है। तो एड्रेस इन्फॉर्मेशन में क्लिक करके कर लीजिए। एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन में तो क्लिक करेंगे तो देखिए कोई चीज़ आपकी छूट तो नहीं रही है, और उसके बाद सबमिट कर दीजिए। तो पूरी प्रोफाइल अपडेट होने के बाद फिर रह जाएगी आपकी फ़ोटो अपडेट होना। फ़ोटो आप अपनी बढ़िया सी बिल्कुल लेटेस्ट, बिल्कुल न्यू जो फ़ोटो है उसको आप खींच करके अपने मोबाइल पर रखिए। फिर अपडेट ए फाइल यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो वो जहाँ पर आपकी पाथ है, जहाँ पर सेव है, वहाँ जाइए, उसको सेलेक्ट कर लीजिए, तो यहाँ पर आपकी फ़ोटो दिखने लगेगी स्टूडेंट की। आपकी ब्रांच भी लिखी होगी, सारा चीज़ इसमें पूरा प्रोफाइल में आपके अपडेट होगा। एक एक चीज़ अभी एड्रेस प्रूफ में, जैसे एड्रेस में यहाँ पे इंफॉर्मेशन में दिखाएगा ग्राम पंचायत का नाम, फिर कहेगा तहसील का नाम, फिर कहेगा ब्लॉक का नाम और डिस्ट्रिक्ट का नाम, पिन कोड, वो सारा चीज़ एक एक भरना है। कोई भी चीज़ आप खाली मत छोड़िए उसको खाली। जैसे रिलीजन में हो सकता है खाली आ रहा हो तो उसमें जब आप क्लिक करेंगे तो हिंदुइज्म और सिखिज्म और ए, सारा चीज़ जो जो रिलीजन होते हैं सारा खुल के आ जाएगा। तो आपका जो भी रिलीजन है वो आप उसको सेलेक्ट करके भर लेना है सही सही, उसको छोड़ना नहीं है। इसमें प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करने के लिए अपलो अपलोड ए फाइल पे क्लिक करना है, वो आप अपलोड कर दीजिए अपनी पिक्चर यहाँ पे, तो आपकी फ़ोटो दिखने लगेगी। तो इस तरह से आपको पूरा जब आप अपडेट कर देंगे, जब आपको नहीं ज़रूरत है तो यहाँ से देखिए लॉग आउट कर लीजिए इसको। यहाँ से लॉग आउट करने के बाद बाहर आ जाइए। जब आपको फिर से लॉग इन करना हो तो फिर से यूराइज पर जाइए, स्टूडेंट लॉग इन पर आपका यूराइज आईडी डालिए, पासवर्ड डालिए और उसको लॉग इन कर लीजिए। तो ये तीन चीज़ें बहुत आपकी ज़रूरी हैं। एक तो ईमेल आईडी सही सही, मोबाइल नंबर बिल्कुल सही सही होना चाहिए और आपका आधार नंबर बिल्कुल यूनिक सही सही होना चाहिए। इसी के आधार पर आपको टैबलेट या फिर जो स्मार्टफोन है उसका वितरण योजना में आपको सम्मिलित किया जाएगा।
तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी कि जो first year, second year, final year के जो इस समय अध्ययनरत छात्र छात्राएं हैं, सभी को जो आपको टैबलेट वितरण होना है या स्मार्टफोन का वितरण होना है, उस योजना में सम्मिलित किए जाने का भी चर्चा चल रही है। और इसके अलावा जो पास आउट के जो स्टूडेंट हैं, जो पास आउट 2021 में हुए थे, जिनको इसमें योजना में सम्मिलित करने की बात की जा रही थी, उसमें अभी भी संशय बना हुआ है, उनका कंफर्म नहीं है। अभी जो उच्च स्तर से जो आदेश प्राप्त हुए हैं, निर्देश प्राप्त हुए हैं, उनके यही बात है कि अध्ययनरत छात्र छात्राओं को इसमें सम्मिलित किया जाए। तो सेकेंड ईयर, फाइनल ईयर का तो रजिस्ट्रेशन पहले हो चुका था यूराइज पर, उनकी प्रोफाइल अपडेट हो गई थी। फर्स्ट ईयर का बचा था, तो फर्स्ट ईयर में आप लोग अपनी प्रोफाइल को बिल्कुल तत्काल कल ही अपडेट कर लें और उसको पूरी प्रोफाइल को अपडेट करने के पश्चात अपनी संस्था में यदि पूछा जाए तो वहाँ पर सूचित कर दें और अच्छे से लॉगिन करके उसको चेक भी कर लें, एक एक डेटा को देख लें। कोई डेटा में यदि दिक्कत है, कुछ गलत अपडेट दिख रहा है, उसको आप एडिट कर लें समय पर। तो ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के लिए, स्पेशली जो नवप्रवेशित छात्र छात्राएं हैं, फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिए हैं, चाहे आप गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक में लिए हों, चाहे गवर्नमेंट एडेड पॉलिटेक्निक में, और चाहे आप लिए हों प्राइवेट पॉलिटेक्निक में, ये सभी के इसमें बच्चों को यूराइज पर अपना रजिस्ट्रेशन करना है। इसके अलावा जो लेटरल एंट्री के माध्यम से सीधे सेकेंड ईयर में प्रवेश लिए हैं बच्चे, उनको भी सभी को अपना प्रोफाइल बनाना है, यूराइज पर अपना रजिस्ट्रेशन करना है। तो इसी के माध्यम से फिर आगे के लिए आपके जो भी बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं उसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, और जो आपको इस योजना का लाभ जो मिलना है वो इसी के माध्यम से डिपार्टमेंटल सूचना भेजी जाएगी और पूरा डेटाबेस आपका इसी के आधार पर बनाया जाएगा। तो ये था मेरा महत्वपूर्ण अपडेट। आपको उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें जो मैंने बताई हैं समझ में आई होंगी। कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, और मैं यूराइज की लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस पर क्लिक करके यूराइज का खोल सकते हैं प्रोफाइल वेबसाइट, और आपको जो भी दिक्कत है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट करके। और उम्मीद करता हूँ मेरी बात आपको समझ में आई होगी। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you very much. आपका दिन शुभ हो।